Hello friends, movie lover channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज क्लासिकल हॉलीवुड सिनेमा की दौर की एक बेहतरीन वेस्टर्न फ़िल्म Winchester 73 का एक्सप्लेनेशन देखते हैं। 1950 में ये फ़िल्म रिलीज़ हुई थी, एंथनी मैन ने इसे डायरेक्ट किया था। मेन कास्ट में हॉलीवुड के दो लेजेंडरी एक्टर्स जेम्स स्टुअर्ट और शेली विंटर्स। ये कहानी है Winchester नाम की एक ऐसी राइफल की, जिसे ओल्ड वेस्ट के दौर की सबसे ज़बरदस्त राइफल माना जाता था और जिसे सब हासिल करना चाहते थे किसी भी कीमत पर। The gun that won the West, ऐसी बंदूक जिसने पश्चिम को जीता। चलिए कहानी शुरू करते हैं। कहानी सेट है ईयर 1876 में। लिन मैकडम और उसका दोस्त Frankie Wilson Dutch Henry Brown नाम के एक बंदे की तलाश कर रहे हैं। लिन को डच से अपना पुराना हिसाब बराबर करना है। लिन उसे कैंसस के डॉज सिटी में एक बार में देख लेता है, लेकिन पुलिस वाले की मौजूदगी की वजह से वो लोग वहाँ पर लड़ाई नहीं कर पाते, मतलब लिन और डच की लड़ाई नहीं हो पाती। अब इस शहर में राइफल शूटिंग कंपटीशन होने वाला है, जिसमें निशानेबाज हिस्सा लेंगे। जो इस निशानेबाजी कंपटीशन को जीतेगा उसे एक बेशकीमती राइफल मिलेगी, जिसका नाम है Winchester 1873। डच और लिन दोनों जबरदस्त निशानेबाज हैं और टक्कर देते हैं एक दूसरे को, लेकिन लिन जीत जाता है और उसे प्राइज में मिलती है Winchester राइफल। और अब लिन अपना सामान पैक करके अपने कमरे में चला जाता है। अब क्या होता है आगे, डच उस पर घात लाकर हमला करता है और ये जो Winchester 73 राइफल है उसे चुरा लेता है और अपने दो साथियों के साथ भाग जाता है। अब डच और उसके साथी एक बार में पहुँचते हैं। वहाँ उन्हें एक ट्रेडर मिलता है। वो एक व्यापारी है जो कि नेटिव अमेरिकन मतलब कि मूल अमेरिकी को हथियार बेचता है। वो देखता है कि डच के पास Winchester 73 राइफल है। वो बोलता है कि वो राइफल उसे दे दे और 300 डॉलर ले ले। डच 300 डॉलर ले लेता है, लेकिन डच के मन में क्या आता है कि वो राइफल भी उसके पास आ जाए। अब वो 300 डॉलर के बदले वो जुआ खेलता है। अब वो 300 डॉलर हार जाता है, मतलब कि डच के पास से वो बंदूक गई और 300 डॉलर भी गए। अब ये जो राइफल है, अब ये आ चुकी है इस ट्रेडर के पास। अब फ़िल्म में देखना ये राइफल कितने लोगों के पास पहुँचती है। उधर लिन मैकडम और उसका साथी फ्रैंकी निकल चुके हैं डच की तलाश में। आखिर लिन डच को क्यों ढूंढ रहा है, ये आगे पता चलेगा कि दोनों की दुश्मनी आखिर है किस वजह से। अब जो ये ट्रेडर है ये नेटिव अमेरिकन के पास जाता है और उन्हें हथियार बेचता है, लेकिन जो नेटिव अमेरिकन का जो लीडर है उसका नाम है यंग बुल। वो कहता है कि उसे ये Winchester 73 चाहिए। हालाँकि ये ट्रेडर मना करता है तो जो नेटिव अमेरिकन का लीडर था वो इसे मार देते हैं। अब ये नेटिव अमेरिकन के लीडर यंग बुल के पास Winchester 73 राइफल आ चुकी है, क्योंकि ये एक तरह की स्पेशल गन थी उस जमाने की, तो इसलिए हर कोई इसे चाहता है, जो कि आसानी से किसी को नहीं मिल पाती है। अब उसी इलाके में एक लड़की जिसका नाम मिस लोला मैनर्स है और उसका मंगेतर स्टीव मिलर, वो जा रहे हैं। तभी अचानक से जो नेटिव अमेरिकन है उन पर हमला कर देते हैं। वो अपनी जान बचाकर भागते हैं और वहाँ पे एक मिलिट्री कैंप होता है जहाँ वो पहुँच जाते हैं। अब वो सेफ हैं। ये इलाका चट्टानी इलाका है और पहाड़ों से भरा हुआ है। अब जो लिन है और फ्रैंकी विल्सन है वो भी उसी जगह आ जाते हैं, क्योंकि उनका भी नेटिव अमेरिकन पीछा करते हैं। अब एक तरीके से जो कैंप है, मिलिट्री कैंप है, इसमें लिन मैकडम, फ्रैंकी विल्सन और मिस लोला मैनर्स और उसका मंगेतर और आर्मी है। अब लिन मैकडम्स बोलता है सार्जेंट से कि अभी रात को आराम करना चाहिए और सुबह हो सकता है युद्ध स्टार्ट हो जाए, क्योंकि जो नेटिव अमेरिकन ने उन्होंने घेर रखा है मिलिट्री को।
लोला और लिन की बातचीत होती है। लोला कहती है कि तुम यहाँ इस इलाके में क्या कर रहे हो? और लिन बताता है कि उसे कुछ काम है जो पूरा करना है। अब सुबह होती है, हमले की तैयारी करते हैं सब। नेटिव अमेरिकन और जो अमेरिकी मिलिट्री है, उनके बीच भयंकर युद्ध होता है। उसमें कई सारे लोग मारे जाते हैं। नेटिव अमेरिकन का लीडर यंग बुल भी मारा जाता है और उसके बाद यह युद्ध खत्म हो जाता है। और लिन और फ्रैंक विल्सन डच की तलाश में निकल पड़ते हैं वहाँ से। जब यंग बुल मारा गया तो जो Winchester राइफल थी वो वहीं गिर गई और ये सार्जेंट को मिल गई। सार्जेंट ने ये Winchester राइफल स्टीव को दे दी। स्टीव और मिस लोला मैनर्स एक जगह जाते हैं। वहाँ एक घर होता है, ये शादी के बाद यहीं रहेंगे। स्टीव कहता है कि जॉनी से मिलने जा रहा है, तब तक तुम यहीं रहो। लेकिन अब अचानक एक चीज़ होती है, इत्तेफाक से जो जॉनी था वो यहीं आ जाता है उनके घर में और पुलिस से उसकी मुठभेड़ हो रही है। पुलिस कहती है कि जॉनी सरेंडर कर दो, लेकिन वो सरेंडर करने से मना करता है। अब जॉनी घर में है, स्टीव और उसकी मंगेतर जो है मिस मैनर्स वो परेशान हो रही है। जॉनी स्टीव के हाथ में Winchester राइफल देखता है और कहता है उसे दे दो। स्टीव मना करता है और उसी लड़ाई में स्टीव मारा जाता है। मिस मैनर्स का जो मंगेतर है स्टीव की मौत हो जाती है। और जॉनी क्या करता है, किसी तरीके से अपनी जान बचाकर वहां से भागता है और साथ में मिस मैनर्स को भी लेके चला जाता है। स्टीव जॉनी से मिलने इसलिए जाना चाहता था क्योंकि स्टीव को भी कुछ हिसाब पूरा करना था जॉनी के साथ। अब जो ये जॉनी है वो मिलता है डच के अड्डे पर और जो डच है वो हैरान हो जाता है Winchester राइफल को देखकर जॉनी के हाथ में, और वो कहता है कि राइफल उसे दे दे क्योंकि वो उसकी है। जॉनी राइफल दे देता है क्योंकि जो इनका ग्रुप है उसका बॉस है डच, मतलब कि जो जॉनी है वो भी डच के साथ काम करता है। अब जो डच का ग्रुप है ये बैंक डकैती की प्लानिंग कर रहे हैं। उस जगह का नाम है टेस्कोसा। गिरोह डकैती करने के लिए टेस्कोसा नाम की जगह पर जाता है। लिन और फ्रैंक भी वहां पहुंचते हैं टेस्कोसा में और वो मिस मैनर्स से मिलते हैं। मिस मैनर्स बताती है कि जो जॉनी है उसने हमला किया था उसके ग्रुप ने घर पर और उसका जो मंगेतर था स्टीव को मार दिया। और अब जॉनी और लिन का सामना होता है और लड़ाई होती है और इसी लड़ाई में जॉनी मारा जाता है और मिस लोला मैनर्स को गोली लग जाती है, वो घायल हो जाती है। और उस तरफ डकैती जो होती है वो सफल हो जाती है और उनका गैंग भाग जाता है डच का। अब जो डच है उसका पीछा करता है लिन। अब जो विल्सन है वो मिस लोला मैनर्स को बताता है कि जो ये डच है ये लिन का सगा भाई है और डच ने एक बैंक लूटा था और छिपने की उम्मीद में परिवार के घर लौट आया था, जबकि उसका जो फादर है उसने मदद करने से इनकार कर दिया। तो डच ने अपने फादर को ही गोली मार दी और तभी से लिन ने बदला लेने का ठान रखी है। लिन एक चट्टानी पहाड़ी पर डच का सामना करता है और उसे उसकी नाम मैथ्यू से बुलाता है, मतलब कि जो उसका भाई है डच का असली नाम है मैथ्यू मैकेडम। जबरदस्त गन फाइट होती है दोनों के बीच, बट आखिर में लिन अपने भाई को मार देता है और वो ऊंची पहाड़ी से नीचे गिरता है। तो एक तरीके से डच का अंत हुआ। डच के पास जो Winchester राइफल थी वो भी नीचे गिर जाती है और अब वो लिन को मिलती है और अगर देखा जाए तो लिन ही उसका असली हकदार था। लिन वापस टेस्कोसा जाता है और मिस लोला मैनर से मिलता है और दोनों एक दूसरे को चाहने लगते हैं और यही इस फिल्म का एंड होता है। तो दोस्तों ये थी Winchester 73 की स्टोरी। तो एक तरीके से अगर फिल्म में देखा जाए तो जो Winchester 73 राइफल थी वो कितने लोगों के पास गई, लेकिन आखिर में वो उसे मिली जो उसका असली हकदार था। फिल्म की फोटोग्राफी गजब है और जो उसमें एरिया दिखाए गए हैं, क्योंकि ये फ़िल्म जो है, जो ज़्यादातर है वो लोकेशन पर ही शूट की गई है, वो ज़बरदस्त है। और जो फाइटिंग सीन है गन फाइट के, वो भी बड़े ज़बरदस्त तरीके से फिल्माए गए थे उस ज़माने में। तो जेम्स स्टुअर्ट की एक ये बेस्ट वेस्टर्न फ़िल्मों में से एक है, जो आपको एक बार देखनी चाहिए। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, bye bye, be happy and take care.